हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम triple column cash book के बारे में करने जा रहे हैं। लास्ट वीडियो में हमने डबल कॉलम cash book के बारे में पढ़ा था। Triple column cash book में क्या है, सबसे पहले मैं आपको परफॉर्मा बताती हूँ। डेट, पर्टिकुलर्स, फिर एल एफ कॉलम, फिर डिस्काउंट, फिर कैश, फिर बैंक कॉलम। अब देखिए जो एल एफ कॉलम है उसके बाद तीन कॉलम आ रहे हैं, discount, cash and bank column. ठीक है, पहले क्या था, जब डबल कॉलम cash book थी तो उसमें दो कॉलम थे एल एफ के बाद, डिस्काउंट और कैश कॉलम। तो सिंपल सा मीनिंग है कि इसमें एक कॉलम और ऐड हो गया, दैट इज बैंक कॉलम। इसी तरह हमारे क्रेडिट साइड में है date, particulars, L F, discount, cash and bank column. तो आई होप आप सबको परफॉर्मा क्लियर हो गया होगा। अब मैं आपको contra entry के बारे में बता देती हूँ। देखिए ये है contra entry. जो triple column cash book है, triple column cash book के लिए contra entry बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉन्ट्रा है जो, वो एक लैटिन वर्ड है, ठीक है, जिसका मीनिंग होता है ऑपोजिट साइड। ठीक है, कॉन्ट्रा का मीनिंग क्या होता है, ऑपोजिट साइड। देखिए जब भी हम जनरली कोई एंट्री पास करते हैं cash book में तो हम उसको एक साइड रिकॉर्ड करते हैं। जैसे कि कोई पेमेंट हो रही है तो उसको क्रेडिट साइड रिकॉर्ड कर दिया, कहीं से कैश रिसीव हो रहा है तो हमने उसको डेबिट साइड रिकॉर्ड कर दिया। पर जो contra entry है इसका डबल इफेक्ट होता है, ये दोनों साइड रिकॉर्ड होगी, डेबिट साइड भी एंड क्रेडिट साइड भी। सपोज करो मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, ठीक है, कि cash deposited into bank rupees five hundred, ठीक है, मतलब क्या है कि बैंक में हमने कैश डिपॉजिट करवाया फाइव हंड्रेड रुपीज, तो इसकी जनरल एंट्री क्या हो जाएगी, बैंक अकाउंट डेबिट, बैंक में कैश आ रहा है तो bank account debit to cash account five hundred rupees. ठीक है, सिंपल हमने इसकी जनरल एंट्री पास कर ली। अब अगर हम इस एंट्री को, ठीक है, bank account debit to cash account को अगर हम cash book में रिकॉर्ड करेंगे तो ये दोनों साइड आ जाएगी, डेबिट साइड भी और क्रेडिट साइड भी, क्योंकि इसमें बैंक अकाउंट भी है और कैश अकाउंट भी है। जब कोई एंट्री cash book में दोनों साइड आ जाती है, ठीक है, डेबिट साइड भी और क्रेडिट साइड भी, तो हम उसको क्या बोलते हैं, contra entry. क्लियर हो गया होगा आप सबको। अब हम न्यूमेरिकल कर लेते हैं। ये मैंने एक सम लिया है, prepare a triple column cash book. हमें triple column cash book prepare करनी है। हम फर्स्ट एंट्री देख लेते हैं, जून फर्स्ट 2019 को है। Cash on hand rupees two thousand five forty eight, balance with bank rupees ten thousand five fifty seven. ठीक है, तो जब भी कोई एसेट होता है, चाहे कैश, बैंक या कोई भी एसेट, उसका हमेशा बैलेंस किधर आता है? डेबिट साइड, ठीक है। तो जो बैलेंस है हमारा उसको हम डेबिट साइड रिकॉर्ड कर लेंगे जून फर्स्ट। तो हमारी एंट्री क्या हो जाएगी? Debit side June first, cash on hand, मतलब क्या, हम क्या लिखेंगे? टू बैलेंस ब्रोट डाउन, हम अपना बैलेंस लिख लेंगे। कैश है हमारे पास two thousand five forty eight और बैंक बैलेंस है हमारे पास ten thousand five fifty seven. उसके बाद जून टू को सेकंड एंट्री है हमारी कैश सेल्स रुपीज फोर फिफ्टी, यानी कि कैश सेल्स हुई है हमारी फोर फिफ्टी की, कैश आ रहा है हमारे पास, तो हम क्या करेंगे, जून टू को एंट्री रिकॉर्ड कर लेंगे debit side to sales account. Cash आ रहा है तो कैश कॉलम में रिकॉर्ड करेंगे फोर फिफ्टी। उसके बाद हम जून फोर्थ की entry, received cash from B Basu a customer rupees thirty eight hundred, allowed him discount rupees two hundred, ठीक है। बी बासु हमारा एक कस्टमर है, उससे हमने कैश रिसीव किया है कितना, थर्टी एट हंड्रेड, और उसको डिस्काउंट अलाउड किया है टू हंड्रेड, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, डेबिट साइड इसकी एंट्री डालेंगे जून फोर्थ को, जून फोर्थ, ठीक है। किससे रिसीव किया है हमने, बी बासु से, तो बी बासु का अकाउंट डेबिट कर देंगे टू बी बासुज अकाउंट। कितना रिसीव किया हमने, थर्टी एट हंड्रेड, डिस्काउंट हमारा कितना आ जाएगा, टू हंड्रेड। क्लियर है। उसके बाद हम जून सेवन्थ की एंट्री देखते हैं। जून सेवन्थ को क्या है, withdraw cash from bank rupees five thousand, bank में से कैश विड्रॉ किया है फाइव थाउजेंड। अब देखिए ये CONTRA ENTRY हो जाएगी। CONTRA ENTRY क्यों होगी, ये हमारे जनरल एंट्री क्या, क्या होगी इसकी, cash account debit to bank account, यानी कि हमारा जो कैश है वो इंक्रीज हो रहा है क्योंकि हमने बैंक में से कैश निकाला है और बैंक अकाउंट हमारा डिक्रीज हो रहा है। और जो हमारी triple column cash book है उसमें कैश कॉलम भी है और बैंक कॉलम भी है। तो हम पहले क्या करेंगे, हमने कैश विड्रॉ किया है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, कैश कॉलम है जो उसको इंक्रीज कर देंगे। कितने से इंक्रीज करेंगे, फाइव थाउजेंड से, ठीक है, मतलब फाइव थाउजेंड रुपीज हैं जो हमने बैंक में से निकाले हैं। तो हम क्या लिखेंगे, टू बैंक अकाउंट, ठीक है। कब है एंट्री हमारी, जून सेवन्थ को। इसको हम लिखेंगे CONTRA ENTRY। CONTRA ENTRY को हम सी से डिनोट करते हैं, ठीक है। सेम इसी तरीके से ये एंट्री क्रेडिट साइड भी आ जाएगी। क्रेडिट साइड में क्या है, जो हमारा बैंक है, बैंक बैलेंस हमारा रिड्यूस हो रहा है फाइव थाउजेंड के साथ, ठीक है, तो हम इसको बैंक कॉलम में लिख देंगे। क्या लिखेंगे हम, बाय कैश अकाउंट, कि हमने बैंक में से कैश निकाल लिया फाइव थाउजेंड, ठीक है। एल एफ कॉलम में हम यहाँ पे भी सी लिख देंगे।
उसके बाद क्या है, हम जून एट्थ की एंट्री देखेंगे। जून एट्थ को क्या है, paid salary and wages rupees nine thousand fifty in cash, यानी कि नाइन थाउजेंड फिफ्टी की सैलरी एंड वेजेस हमने कैश में पे की है जून एट्थ को। अब हम कोई भी पेमेंट करते हैं तो हम उसको क्रेडिट साइड रिकॉर्ड करते हैं, तो हम यहाँ पे लिखेंगे June eighth by salary and wages account. Cash में पे किए हमने नाइन थाउजेंड फिफ्टी। क्लियर है जी। उसके बाद हम जून नाइन्थ की एंट्री देख लेंगे। जून नाइन्थ को क्या है, received cheque from R Roy for rupees nineteen fifty, allowed him discount rupees fifty, यानी कि हमने आर रॉय से एक चेक रिसीव किया है उन्नीस सौ पचास रुपये का और उसको डिस्काउंट दिया है फिफ्टी रुपीज। ठीक है, रिसीव हो रहा है तो हम किस किधर रिकॉर्ड करेंगे इसको, डेबिट साइड। जून नाइन्थ की एंट्री है हमारी, June ninth to R Roy account. R Roy से रिसीव किए हैं हमने उन्नीस सौ पचास रुपये रिसीव किए हैं। ठीक है, यानी कि एक चेक रिसीव किया है, चेक किधर आ जाएगा हमारा बैंक कॉलम में नाइनटीन फिफ्टी और डिस्काउंट कॉलम में आ जाएगा हमारा फिफ्टी रुपीज। उसके बाद क्या है, जून ट्वेल्थ को paid Khanna and company by a cheque drawn for rupees twenty four hundred, discount received rupees hundred, यानी कि खन्ना एंड कंपनी को हमने एक चेक दिया है ट्वेंटी फोर हंड्रेड का और डिस्काउंट हमें कितना मिला है हंड्रेड रुपीज का। तो हम क्या करेंगे, जून ट्वेल्थ को क्रेडिट साइड एंट्री पास कर देंगे पेमेंट की, June twelfth by Khanna and company, कितने का चेक दिया, जो चेक है वो हमारा बैंक कॉलम में आ जाएगा ट्वेंटी फोर हंड्रेड और डिस्काउंट हमारा है हंड्रेड रुपीज। उसके बाद है जून थर्टींथ की entry, bank advise that cheque for rupees nineteen fifty received from R Roy has been return unpaid with the reason refer to drawer, यानी कि बैंक जून थर्टींथ को क्या एंट्री है कि बैंक ने हमें बताया कि जो आर रॉय ने हमें चेक दिया था, आर रॉय से जो चेक रिसीव हुआ था वो वापस दे दिया गया है, वापस चला गया चेक नाइनटीन फिफ्टी का। तो हम उसकी रिवर्स एंट्री डाल देंगे जून थर्टींथ को। पहले हमें रिसीव हुआ तो हमने डेबिट साइड एंट्री डाली थी, अब हम उसकी एंट्री क्रेडिट साइड डाल देंगे। हमारे बैंक में से पैसा रिड्यूस हो रहा है तो हम जून थर्टींथ को एंट्री डालेंगे। ठीक है, क्या लिखेंगे, बाय आर रॉयज अकाउंट। ठीक है, सेम फिफ्टी डिस्काउंट ही मिला था तो डिस्काउंट वापस चला जाएगा और उसके बाद आ जाएगा हमारा बैंक कॉलम में नाइनटीन फिफ्टी।
उसके बाद हमारी लास्ट एंट्री है जून फिफ्टींथ को, deposited cash rupees twelve hundred in the bank. ठीक है, कैश डिपॉजिट करवाया है बैंक में, इट मीन्स इसमें बैंक, बैंक कॉलम है जो वो भी आ जाएगा और जो कैश है वो भी आ जाएगा। ये भी हमारी contra entry है। इट मीन्स क्या है, बैंक हमारा इंक्रीज हो रहा है ट्वेल्व हंड्रेड के साथ। ठीक है, डेबिट साइड आ जाएगा June fifteenth to cash account. ठीक है, बैंक हमारा है जो वो इंक्रीज हो रहा है ट्वेल्व हंड्रेड के साथ, क्योंकि बैंक में हमने पैसे डिपॉजिट करवाए हैं। ये है हमारी contra entry, तो सी लिख देंगे। उसके बाद क्रेडिट साइड इस एंट्री को रिकॉर्ड करेंगे June fifteenth by bank account, मतलब जो हमारा कैश है वो रिड्यूस हो रहा है, तो क्रेडिट साइड हम क्या करेंगे, कैश कॉलम में लिख देंगे ट्वेल्व हंड्रेड और यहाँ पे भी लिख देंगे सी, क्योंकि ये contra entry है। अब क्या करेंगे हम, हम अपनी सारी ट्रांजैक्शंस को पास कर चुके हैं। अब हम बैलेंसिंग करेंगे cash book की। ठीक है, जो डिस्काउंट कॉलम है उसकी बैलेंसिंग करने की कोई जरूरत नहीं है, बस हम उसका टोटल कर देंगे, बाकी कैश एंड बैंक कॉलम की हम बैलेंसिंग कर लेंगे। डिस्काउंट कॉलम का इधर टोटल आ जाएगा hundred plus fifty one fifty और इधर आ जाएगा two hundred plus fifty two fifty. जो हमारा कैश कॉलम है डेबिट साइड, उसका टोटल आ जाएगा हमारा, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ एक बार, eleven thousand seven ninety eight. ठीक है, और जो हमारी क्रेडिट साइड है उसके कैश कॉलम का टोटल आ जाएगा हमारा टेन थाउजेंड टू फिफ्टी। एक बार यहाँ पे लिख देती हूँ नीचे रफ। ठीक है, उसके बाद हम बैंक कॉलम का टोटल कर लेंगे। अगर हम डेबिट साइड के बैंक कॉलम का टोटल करते हैं तो डेबिट साइड का टोटल हमारा आ जाएगा थर्टीन थाउजेंड सेवन जीरो सेवन। ठीक है, और अब क्रेडिट साइड का टोटल करेंगे तो क्रेडिट साइड का टोटल आ जाएगा हमारा nine thousand three fifty, nine thousand three fifty. ठीक है, अब हम बैलेंसिंग कर लेंगे। बैलेंसिंग करने के लिए क्या करते हैं, हम दोनों साइड जो ज्यादा वाली अमाउंट होती है वो लिखते हैं। तो कैश कॉलम में यहाँ इधर तो eleven thousand seven ninety eight है और इधर है टेन थाउजेंड टू फिफ्टी, तो it means eleven thousand seven ninety eight आ जाएगा दोनों साइड पे। ठीक है, eleven thousand seven ninety eight, इधर भी आ जाएगा eleven thousand seven ninety eight. इस साइड का टोटल था हमारा टेन थाउजेंड टू फिफ्टी, बाकी हम बैलेंसिंग कर देंगे जून थर्टीएथ को मंथ एंड में। ठीक है, by balance carry down, by balance carry down हमारा आ जाएगा eleven thousand seven ninety eight में से ten thousand two fifty minus करके फिफ्टीन फोर्टी एट। क्लियर है। इसी तरह जो हमारी क्रेडिट साइड थी, सॉरी बैंक कॉलम की साइड थी, बैंक कॉलम का टोटल इधर है थर्टीन सेवन जीरो सेवन, इधर है नाइन थाउजेंड थ्री फिफ्टी, तो हम क्या करेंगे दोनों side thirteen seven zero seven लिख देंगे।
और nine thousand three fifty minus करेंगे इसमें से तो हमारे पास बैलेंस कैरी डाउन आ जाएगा four thousand three fifty seven. Clear है जी? हमारी triple column cash book तैयार है। अब आपको पता चल गया होगा कि triple column cash book कैसे बनाते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, हमारी वीडियो के साथ जो नोट्स हैं वो अटैच डिस्क्रिप्शन में दिए हुए होंगे, तो प्लीज़ आप उनको वहाँ से देख सकते हैं।